और सबसे पहले हम बात करेंगे डिस्प्लेगी तो दोनों फोन्स के अंदर हमें 6.67 इंचिस की Full HD Plus AMOLED डिस्प्ले दी गई है जो की 120Hz की refresh rate को स्वोड करती है दोस्तों डिस्प्ले आपर content watching के साफ से दोनों स्मार्टफोन की बढ़ी है क्योंकि दोनों फोन्स के अंदर हमें AMOLED पैनल मिल रहा है एकदम जवर्दस content watching आपको करवा देगा और IP rating के अगर हम बात करें तो दोनों फोन्स यहां पर IP 65 rating के साथ में आते हैं ना दोस्तों इन्होंने नहीं दे नहीं IP 68 rating बाइसा 15-1800 वाले फोन में भी हमें IP 68 मिलने लगी है लेकिन यह बंदे कहरें ना हम तो सरफ पैसे बचाएंगे भाई यही है इनका धर्म है और operating system की बात करें तो दोनों फोन्स आउट ओदा बोक्स 114 के साथ में आते हैं जूकि realme UI 5.0 पर based हैं दोस्तों दोनों फोन्स के साथ में आपको 2 साल के Android अपडेट्स और 3 साल के security अपडेट्स मिलेंगे वाई यह operating system के मामने में दोनों स्मार्टफोन बढ़ी है कोई दिक देखने को मिलेंगी आप उन्हें हटा सकते हूं मैं मानता हूं यार लेकिन फोन में डाल के भेजने ही क्यों है यार वाई तुम पहले से बिल्कुल क्लीन UI करके भेज़ो ना फोन को लेकिन कह रहें ना जी हम तो पैसा कमाते हैं यह ब्लोटर साथ को डाल के फोन में बताओ यार यूजर एक्सपिरेंस खराब करके बंदे पैसे कमारें कितनी गलत बात है यार अगर हम बात करें चिपसेट की तो दोनों फोन के अंदर हमें डामन सेटी 7300 5G चिपसेट दिया गया जो की 4 नानो मिटर टेक्नोलजी पर बेज़ड है यार आप सोच रहे होगे दोनों अगर आपको सारी सेम मिलेगी दोनों फोन के साथ में बस यह नाम अलग अलग रखके फोन को रिलॉंच करते रहते हैं कि 15-20 फोन मार्केट के अंदर लॉंच कर दो बंदा एक नायक तो खरीद ही लेगा यार करगा रियल्मी कि इतने सारे फोन है चलो यही क्या पता बढ़ में बढ़िया बढ़िया गेमिंग आप दोनों फोन के साथ में कर पाएंगी उसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी और यहां पर दोनों फोन का आता है साथ लाग चालिस हजार की क्रिब और यार अगर आप इन दोनों फोन में किसी वाल को बाई करना चाहते है तो में नीचे description में दे दिया वहां से जाकर आप इने बाई कर सकते हैं और camera setup की अगर हम बात करें तो भाई वो भी सेम है दोनों फोन के बैक में डिया गया है जा पर में कैमरा पचास मेंगा पिक्सल का देखिए दोस्तों दोनों फोन के साथ में आपकी फोटो क्लिक कर देगा बाई camera samples आप दोनों फोन के screen के ओपर देखिए पार है कि इनके main camera ने detailing को बढ़िया तरीके से capture किया है लेकिन दिक्कत आएगी तो इनके 2 megapixel के depth camera से जो की useless है यार ये real में आले भाई ultra wide camera दे सकते हैं लेकिन पैसे बचाने के चक्कर में इनके ultra wide camera भाई नहीं दिया phone के अंदर ये bloater डाल के भी इनकी पैसो के भूग लगता खतम नहीं हुई है तब ही तो ultra wide camera नहीं दिया इन्होंने इसके अंदर और maximum video recording दोस्तों अब दोनों फोन के back camera से 4K 30fps पर कर सकते हैं और अगर हम बात करें यार selfie lovers की तो दोनों फोन के front में 16 megapixel का selfie camera दिया गया दोनों फोन के front camera भाई अच्छे detailing के साथ में selfie photos क्लिक कर देते हैं और maximum video recording आप दोनों के front camera से 1080pixel तक at 30fps पर ही कर सकते हैं 60fps का spot आपको front में नहीं मिल रहा भाई दियान रखिएगा यहां भी इन्होंने cost cutting करी है और battery department के लिए दोनों फोन फोन यहांबर 5000 mAh की battery के साथ में आते हैं और दोनों फोन के अंदर हमें stereo speakers भी दिये गए हैं loud enough अच्छे volume produce कर देते हैं और security के लिए में दोनों फोन के अंदर under display fingerprint sensor plus से सनलोग भी देखने को मिल जाता है और अब last में हम बात करते है pricing के तो दोनों फोन के 6 plus 128GB variant की pricing है 17,000 पे pricing भी same है और अगर मैं यहाँ पर अपना point of view दूना भी दोनों smartphone के लिए क्या point of view दो दोस्तों दूनों phone सेम है भाई बढ़ डिजाइन अलग है तो आपको जो design बढ़िया अलग है उसके साथ से phone buy कर लो